कोरोना महामारी होने के बाद भी इस बार पूरे प्रदेश में गेहूं की खरीदी रिकॉर्ड तोड़ उपार्जन हुआ, जिसमें बारह लाख इकसठ हजार सात सौ चौसठ किसानों ने अपने गेहूं फसल की तुलाई की, जिसमें अभी तक गेहूं खरीदी सरकारी केंद्र सत्यासी लाख तिरालीस हजार दो सौ चौदह मैट्रिक टन गेहूं की तुलाई सरकारी उपार्जन कराई, जिसमें गेहूं की तुलाई कम समय में ही रिकॉर्ड तोड़ उपार्जन हुआ। प्रदेश सरकार की व्यवस्था एवं सरकारी अधिकारी कर्मचारी के सहयोग से कम समय में ही पूरे प्रदेश के किसान की गेहूं खरीदी मात्र एक माह में ही लगभग पूर्ण होने को है। इस बार मध्य प्रदेश में गेहूं खरीदी का नंबर पूरे भारत में दूसरे नंबर पर रहा। प्रथम गेहूं का उत्पादन पंजाब में रहा और दूसरा मध्य प्रदेश में भारी मात्रा में गेहूं का उत्पादन हुआ, जो सरकारी सिस्टम ने भारत लॉकडाउन एवं कोरोना महामारी होने के बाद भी अपने पूर्ण रूप से जवाबदारी को निभाकर गेहूं की खरीदी की और अब गेहूं खरीदी आखिरी चरण पर चल रही है। इसी के साथ गेहूं खरीदी का पेमेंट भी किसानों के खाते में समय समय पर आ रहा है और किसान सरकार की कार्यशैली से अति संतुष्ट है। नसरुल्लागंज से रामनिवास यादव की रिपोर्ट।